The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं द Live TV. एक और जहां Israel में जनता ने ही नेतन्याहू के खिलाफ बिगुल फूंक दिया है, तो दूसरी तरफ इन सबसे बेखबर बेपरवाह नेतन्याहू अपने घमंड को सेटिस्फाइड करने के चक्कर में इजरायली सैनिकों को गाजा में जंग लड़ने के लिए लगातार आदेश दे रहे हैं। लेकिन अब हमास के लड़ाकों ने ऐसा पलटवार किया है, इतना भयंकर हमला किया है कि यहूदी सैनिकों के चीथड़े उड़ते दिखाई पड़ रहे हैं। दरअसल वेस्ट बैंक के जेनिन क्षेत्र में बड़ा संघर्ष शुरू हुआ, लेकिन इस संघर्ष में हमास के लड़ाकों ने ऐसा पलटवार किया, ऐसा हमला किया कि इजरायली सैनिक सांस तक नहीं ले पाए हैं। जरा अपने स्क्रीन पर यह विजुअल देखिए कि कैसे कैसे फायर हुए हैं और किस तरीके से आग की लपटें उठ रही हैं। बताया जा रहा है कि हाई क्वालिटी का अटैक हमास ने प्लान किया है। बड़े-बड़े हथियार से हमले किए जा रहे हैं। इजरायली सैनिकों के नाक में दम हो रखा है, अब वो डर से थर-थर कांप रहे हैं। इस विजुअल को अगर आपने देखा है तो हम इसके आवाज को भी सुनाएंगे कि कैसे वहां पर गोलीबारी हो रही है, कैसे यहां से हमास के लड़ाके अटैक कर रहे हैं, वो आप समझ पाएंगे। लेकिन इससे पहले मिश्रा अमरेश के ट्वीट को देख लेते हैं। इसमें लिखा हुआ है hashtag West Bank hashtag video. जेनिन में फिलिस्तीनियन रेसिस्टेंस और आईडीएफ के बीच सशस्त्र झड़पों में रेसिस्टेंस उच्च प्रभाव वाले विस्फोटक उपकरणों का इस्तेमाल कर रहा है। ये जो विजुअल आप देख रहे हैं, इसमें जो लड़ाके हैं हमास के, वो हाई क्वालिटी के हथियार का प्रयोग करके इजरायली सैनिकों को चित कर रहे हैं। यही इस वीडियो में बताया जा रहा है। इसको लेकर जो हमारे पास अलग से एक्स्ट्रा वीडियो है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं और उसी का वीडियो दिखाते भी हैं ताकि आप देखें गुलाम नबी मदनी ने जो क्लिप तीन चार शेयर किया है उसमें किस तरीके से अटैक इजरायली सैनिकों पर किया जा रहा है। जरा पहला हिस्सा देखिए, इसमें आप देखेंगे कि जो ये अटैक हुआ है साफ तौर पर यहां से फायर करता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा। जरा देखिए, तो देखा आपने, जो दूसरा क्लिप है उसे भी लगे हाथ देखिए। इसमें भी आप देखेंगे कि कैसे उस अटैक के बाद आग की लपटें जोरदार उठती हैं। ऐसा लगता है कि वहां इजरायली सैनिकों के चीथड़े उड़ गए हैं। अब यह दृश्य जो भी देखेगा, खास करके जब यहूदी सैनिक देख रहे होंगे कि उनके साथियों का हश्र गजा में, वेस्ट बैंक में, जेनिन में क्या हो रहा है, इससे उनके अंदर डर का माहौल पैदा हो जाएगा। देखिए इस वीडियो को।
तो देख लिया आपने, एक क्लिप और दिखाते हैं, इसमें आपको पता चल जाएगा कि इस हमले के बाद इजरायली सैनिकों की हालत क्या हुई है। जरा देखिए अपने स्क्रीन पर, इस विजुअल में साफ तौर पर कुछ अवशेष आपको दिखाई पड़ेंगे। यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो ये लाल रंग है शायद खून के छींटे हैं, इसे ब्लर कर देना ही सही होगा, लेकिन यह दृश्य बता रहा है कि इजरायलियों को भारी नुकसान वहां हुआ है। गुलाम नबी मदनी ने ऐसे फुटेज शेयर किए हैं और इसके बाद एक तस्वीर भी साझा की गई है, उसमें गाड़ियों के परखच्चे उड़े हैं, बिल्डिंग के बगल से उठती लपट जो है, काले धुएं, आग, ये सब इस तस्वीर में भी दिखाई पड़ रही है। लेकिन उन्होंने जो ट्वीट किया है, बाकायदा इंफॉर्मेशन क्या है, वो इस ट्वीट के जरिए समझ में आएगा। उर्दू में है, चलिए इसे हम ट्रांसलेट पर क्लिक किए और ट्रांसलेट हुआ, और फिर देखिए क्या सब बताया जा रहा है। लिखा गया, heavy attacks by Mujahideen on the Jewish army in the West Bank after Gaza. Gaza के बाद वेस्ट बैंक में यहूदी सैनिकों पर मुजाहिदीनों ने यानी हमास के लड़ाकों ने बड़ा हमला किया है। और फिर आगे लिखा हुआ, a jeep of the Jewish army operating in Jenin area of the West Bank was blown up by planting a bomb. कहा जा रहा है कि यहूदी सैनिकों की जो एक गाड़ी थी, सैन्य वाहन जीप, और उसे ऑपरेट कर रहे थे जो लोग भी जेनिन एरिया में, उनके सहित ही एक बम के जरिए हमास के लड़ाकों ने उस जीप को उड़ा दिया है। Four Jewish soldiers wounded, two unsurvivable, जिसमें से बताया जा रहा है कि चार जो हैं बहुत गंभीर रूप से घायल हो गए हैं, दो जो हैं बच नहीं पाए, सरवाइव नहीं कर पाए। Israeli army bombarded by helicopter. Israeli army जो है हेलीकॉप्टर के सहारे बम्बार्डिंग करने की कोशिश कर रहे थे। इसमें बताया जा रहा है कि फिलिस्तीनियों को भी नुकसान हुआ है, छह फिलिस्तीनी मुस्लिम जो है वो शहीद हुए हैं। और जो क्लैशेज, जो झड़प है वो नेबलस में भी है, वेस्ट बैंक में भी है, जेनिन में भी है, गाजा में भी चल ही रहा है। लेकिन यहां पर बताया गया है कि क्लैशेज वेस्ट बैंक जेनिन के अलावा यहाँ बताया जा रहा है कि नेबलस में, कलकीलिया में, तुल्कर्म में, ट्यूबस में और वेस्ट बैंक में भी झड़प की खबर सामने आई है। इससे वहां फिलिस्तीनी मुस्लिम भाइयों की भी जाने गई है इस संघर्ष में, क्योंकि जब जंग होती है तो दो तरफ से होती है, दोनों तरफ को नुकसान होता है। जंग से भला किसी का नहीं होता, लेकिन इसमें बेकसूर निर्दोष आम लोग भी मारे जा रहे हैं। Israel का पहला टारगेट हमास नहीं होता, उनका टारगेट होता है कि जो फिलिस्तीनी नागरिक हैं, जो गजा के नागरिक हैं, उन्हें ही मार दिया जाए। तो उसी प्लान के तहत ये इजरायली काम करते हैं।
और लिखा हुआ है कि since October 7 the Israeli army has killed more than 300 Muslims in the West Bank while more than 5000 Muslims have been arrested. सात अक्टूबर से जब से हमास ने Israel पर अटैक किया था, उसके बाद से जब Israel ने जवाबी कार्रवाई की, वहाँ युद्ध छेड़ दिया, तो 300 से अधिक मुसलमानों को इजरायलियों ने मारा है और 5000 से अधिक मुसलमानों को गिरफ्तार भी किया है। इसके अलावा जो आखिरी पॉइंट है, सराया अल कुद्स Mujahideen has claimed responsibility for the operation in जेनिन area. जो अल-कुद्स मुजाहिदीन सराया है, इसने जिम्मेदारी ली है कि जेनिन के क्षेत्र में इजरायलियों की हालत इन लोगों ने ही खराब की, ताबड़तोड़ हमले किए और उनके चिथड़े उड़ा दिए। अब ऐसा कबूलनामा भी इन लोगों ने ही बताया है, दावा किया है कि उन्होंने ऐसा किया है। जो वीडियो फुटेज आपने देखे उसमें भी आप देख सकते हैं कि यह हमला कितना जबरदस्त था, यह झड़प कितनी बड़ी थी। इसके अलावा अब जरा गौर कीजिए, Israel कई मोर्चों पर घिर चुका है, हिजबुल्लाह का भी हमला झेल रहा है, हमास ने भी ताबड़तोड़ हमले किए हैं, उनके अलग-अलग जो मुजाहिदीन हैं, संगठन के लोग हैं, वो अटैक प्लान कर रहे हैं और इजरायली सैनिकों को धूल चटा रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ा झटका तो नेतन्याहू को इस बात का लगा कि Israel में विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया, हजारों हजार की संख्या में लोग सड़कों पर उतर आए और नेतन्याहू की बर्खास्तगी की मांग कर रहे हैं। और जो इजरायली नागरिक बंधक बने हुए हमास के लड़ाकों के पास, उन्हें छुड़ाने की जिद भी Israel की सरकार से कर रहे हैं। और हमास ने कह दिया है, हम तो तभी छोड़ेंगे भाई जब यह युद्ध विराम होगा और फिलिस्तीनियों को जो मांग है उनकी, उनके जो शर्त है उसे Israel पूरा करेगा। अगर नहीं करता है तो फिर यह भूल जाइए, ये सपना है। और यह बात Israel के नागरिकों को समझ में आ गई है कि नेतन्याहू सिर्फ अपने घमंड को सेटिस्फाइड कर रहा है, बल्कि यहाँ पर जो नागरिक हैं उन्हें बंधक से रिहा करना चाहिए था, ऐसा नहीं किया जा रहा है। इस वजह से Israel में फिर से चुनाव और नेतन्याहू की बर्खास्तगी की मांग लिए लोग सड़कों पर उतरे हैं और बवाल भी खूब काट रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ गजा में, वेस्ट बैंक में, जेनिन में, कलकेलिया में, तुलकर्म में, ट्यूबस में, ये हर जगह अटैक हो रहे हैं और जो गजा में हमास के लड़ाके हैं, इजरायली सैनिकों के चीथड़े भी उड़ा रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।